नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes में। तो दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग रेलवे ग्रुप डी 2021 के एग्ज़ाम के लिए 2021 में होने वाले एग्ज़ाम के लिए संभावित पेपर लेकर आए हैं। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि इसमें आप लोग के चार सब्जेक्ट आ रहे हैं, मैथ, रीजनिंग, साइंस और जीके। इसका मतलब साफ है कि आप लोग को केवल चार सब्जेक्ट पर अपनी पकड़ बनाना है, अपनी कमांड बनाना है। मैथ में केवल 25 क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग का वेटेज ज़्यादा है, रीजनिंग के 30 क्वेश्चन आएंगे, साइंस के 25 क्वेश्चन आएंगे, जीके के 20 क्वेश्चन आएंगे। तो किस तरीके से पेपर रहने वाला है और अगर इस तरीके से पेपर आएगा तो जो मेरिट है ना आप लोग की वो 90 प्लस के पार चली जाएगी। तो देखते हैं भाई किस तरीके से पेपर आएगा, कैसे आप उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। जय बीएसए, जय बीएसए क्लास, और करते हैं दोस्तों आज की क्लास की शुरुआत। पहला सवाल आप लोग के सामने है। एक निश्चित धनराशि पर, सभी लोग ध्यान दीजिए, एक निश्चित धनराशि पर साधारण ब्याज एक निश्चित ब्याज की दर से दो वर्षों में बारह सौ रुपये हो जाता है। उसी धनराशि का चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज की दर से दो वर्षों में बारह सौ नब्बे रुपये मिलता है। तो मूलधन मेरा कितना होगा ये आप लोग को बताना है, ठीक है। चलिए तो आपको बता दें यहाँ से आपका सही जवाब क्या होगा। देखिए प्यारे साथियों, एक साल और दो साल, दो साल का आपको रुपया दे रखा है एसआई, दो साल का एसआई दे रखा है आपको बारह सौ। इसका मतलब पहले साल का ब्याज छः सौ रुपये होगा, दूसरे साल का ब्याज छः सौ होगा। और ये बोल रहा है भाई साहब कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज दो दर दो साल की दर से बारह सौ नब्बे हो जाता है, यानी नब्बे रुपये मुझे ब्याज और मिलता है। साफ समझ में आ रहा है आपको? तो भाई सबसे पहले मैंने क्या लगाया, ट्री मेथड लगाया। तो मैंने दोस्तों क्या किया, ट्री मेथड लगाया। 600 का कितना परसेंट मेरा 90 है ये निकालना है। तो सबसे पहले मैंने दोस्तों क्या किया, 600 का एक्स परसेंट हमारा 90 है, जीरो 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 काट दिया, छः कम छः पंजे तीस। तो मेरा यहाँ पर आर बराबर कितना आ गया, एक्स बराबर आ गया पंद्रह परसेंट आ गया। मुझे निकालना है मूलधन कितना है, तो मूलधन मेरा पी है जिसका पंद्रह परसेंट, मूलधन मेरा पी है जिसका पंद्रह परसेंट छः सौ रुपये है। तो आपको पी का मान ज्ञात करना है। तो पी का मान कितना होगा, पंद्रह एकम पंद्रह चौक साठ, ठीक है ना, जीरो का जीरो। तो पी बराबर मेरा दोस्तों हो जाएगा चार हजार रुपये।
क्लियर है? तो जिसका भी आंसर आया है चार हजार रुपये, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो प्यारे साथियों हमारा यहाँ पर सही जवाब दोस्तों क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा चार हजार रुपये। आइए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ पर आपका स्थित है? देखिए एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र जो है हमारा, ये है हमारा असम में। तो जिनका भी आंसर आ रहा है असम डिगबोई, बिल्कुल परफेक्ट है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा असम में है। अगला सवाल है आप लोग के सामने, होमोसेपियंस के रूप में वर्गीकृत किए जाने वाले प्रारंभिक होमिनाइड्स कौन थे? तो होमोसेपियंस के रूप में वर्गीकृत किए जाने वाले प्रारंभिक होमिनाइड्स को क्रो-मैग्नन थे। तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? क्रो-मैग्नन। तो भाई जिसका भी आंसर आ रहा है क्रो-मैग्नन, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? क्रो-मैग्नन। ठीक है, चलिए भाई बाकी लोग कितने रह गए भाई? अस्सी क्लास इतने चल रही, तो उससे जितने भी उतने चले आओ, क्योंकि आज का जो सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने टेलीग्राम पर आप लोग को बता दिया था कि ये वाली जो क्लास है इसमें हम लोग बहुत सारे सब्जेक्ट को रिवीजन करने वाले हैं। तो जहाँ पर भी हो जल्दी से क्लास में आप लोग आ जाइए। चलिए, तो ए बराबर वन है और ओ ए आर बराबर है चौंतीस, तो रोअर की वैल्यू क्या होगी? देखिए ए मेरा आता है एक नंबर पे, ओ ए आर, ओ आता है पंद्रह पर, ए आता है एक पर, आर आता है मेरा अट्ठारह पर, सोलह अट्ठारह चौंतीस। अब मुझे निकालना रोअर, तो बस आर अट्ठारह पर आ गया, बाकी ओ पंद्रह, ए एक, आर अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, ठीक है ना। तो यहाँ पर प्यारे मित्रों अगर इस सवाल की मैं बात करूँगा तो मेरा सही जवाब हो जाएगा बयालीस दस बावन। तो अगर आपका आंसर आ रहा है भाई साहब 52 आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट है। अगर आपका आंसर 52 आ रहा है, बिल्कुल राइट है। अगला सवाल है आपके सामने, यदि तीन संख्याएं क्रमशः दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में हो और उनके योग का दोगुना सौ हो, तो तीनों में से सबसे बड़ी संख्या का वर्ग क्या होगा? तो प्यारे साथियों ध्यान दीजिए, सभी लोग दोस्तों ध्यान दीजिए, टू एक्स, थ्री एक्स और फाइव एक्स, तो तीन संख्या मुझे इस अनुपात में दे रखी है और उनके योग का दोगुना और इनके योग का दो गुना सौ है, ये आप लोग को बताया गया है। तो इसका मतलब साफ है भाई, पाँच तीन आठ नौ दस, दस एक्स बराबर पचास आ जाए, दो से मैंने काट दिया पचास बचेगा, तो दस एक्स बराबर पचास है तो एक्स बराबर पाँच आ जाएगा। मैनू फाइंड आउट करना है कि सबसे बड़ी संख्या का वर्ग, तो भाई साहब सबसे बड़ी संख्या आ जाएगी पचम पच्चीस, और सबसे बड़ी संख्या का वर्ग कितना हो जाएगा, 625 होगा। इसका मतलब साफ है भाई, हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, हमारा सही जवाब हो जाएगा 625 रुपये। अब क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर 8 तक आपको क्या करना है, देखिए ट्रायंगल आपका उन व्यक्तियों का प्रतिनिधित्व करता है जिनको पढ़ना पसंद है, तो ट्रायंगल दोस्तों हो गया हमारा पढ़ने वाले बच्चों के लिए। सर्किल दोस्तों हमारा उनके लिए हो गया जिनको साइकिलिंग पसंद है, और बॉक्स, बॉक्स उनको पसंद जिनको ट्रैकिंग पसंद है। चलिए तो आपको ज्ञात करना है कितने व्यक्तियों को पढ़ना पसंद है। तो पढ़ने वाले ब्लॉक में दोस्तों कौन-कौन आ रहा है, देखिए कितने व्यक्ति को पढ़ना पसंद है, तो ट्रायंगल आ रहा है पढ़ने में, तो 43, 12, 28, 12, 31, 44। तो कितने लोगों को टोटल पढ़ना पसंद है, आइए लिखते हैं। 43 प्लस का 12 प्लस का 28 प्लस का 12 प्लस का 31 प्लस का 44, ठीक ना भाई। ये बताओ मुसीबत की कौन सुनता है, मुसीबत बुला रही है उसकी कौन सुनेगा, कोई नहीं सुनेगा। तो प्यारे साथियों सभी लोग ध्यान से पढ़ लीजिए, मेहनत करते रहिए, चीज़ों को समझते रहिए, ठीक है ना। तो 43, 12, 28, 12, 31, 44, तो मेरी वैल्यू आ जाएगी 170। तो भाई कितने लोगों को पढ़ना पसंद है, <laughs> तो टोटल 170 लोगों को पढ़ना पसंद है। तो अगर इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब हो जाएगा प्यारे मित्रों ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहाँ से ए वाला। चलिए अगला सवाल आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए दोस्तों। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है। आ, क्या लगता है आपको निम्नलिखित कीटनाशकों में से, निम्नलिखित कीटनाशकों में से किसका हानिकारक प्रभाव केरल में स्वास्थ्य मुद्दों का प्रचार करते समय मीडिया की नज़र में आया? मैंने CURRENT AFFAIRS का दोस्तों बहुत कुछ कवर करा रखा है, आप हमारी CURRENT AFFAIRS की पहले की सारी क्लासेस देख लीजिए। बाकी अभी मैं आप लोगों को CURRENT AFFAIRS की स्पेशल क्लास आप लोग कह रहे हैं तो मैं और एक आध क्लास करवा दूंगा जिसमें मैं बहुत करीब डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन और करवा दूंगा, ठीक है। चलिए हाँ, तो नाइन्थ क्वेश्चन का हमारा सही जवाब हो जाएगा एंडोसल्फान। निम्नलिखित कीटनाशकों में से किसका हानिकारक प्रभाव केरल में स्वास्थ्य मुद्दों का प्रचार करते समय मीडिया की नज़र में आया था?
तो हमारा सही जवाब हो जाएगा एंडोसल्फान, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल है आप लोग के सामने, इसको देखिए। छह साल पहले दो व्यक्ति थे आपके P और Q, जिनकी आयु का अनुपात है तीन अनुपात दो है। तो छह साल पहले P और Q का रेशियो दे रखा है तीन अनुपात दो, और चार साल के बाद उनकी आयु का अनुपात है आठ अनुपात सात। तो इनके बीच का गैप एक है, इनके बीच का गैप एक है। अगर आप आठ में से तीन घटाएंगे, चाहे सात में से दो घटाएंगे, आपका पाँच एक्स आ जाएगा। और समय की गैपिंग देखो, छः साल पहले चार साल बाद, टोटल टाइम की गैपिंग दस साल है, तो x बराबर आ जाएगा पाँच दूनी दस। मुझे P की आयु ज्ञात करनी है वर्तमान। तो अभी दोस्तों अगर हम P की आयु निकालें तो यहाँ पर कितनी आ जाएगा, आठ दूनी सोलह। लेकिन सोलह साल दोस्तों ये जो मैंने एज निकाली है चार साल बाद की है, तो इसका मतलब वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी P की, तो P की वर्तमान आयु मेरी हो जाएगी बारह वर्ष, ठीक है। तो अगर आपका आंसर बारह साल आ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। तो प्यारे साथियों आपका सही जवाब हो जाएगा बारह साल। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है। दो अंकों वाली संख्या का योग नौ है। जब अंकों के स्थान आपस में बदल दिए जाते हैं तो संख्या मेरी पैंतालीस से कम हो जाती है। बदली हुई संख्या को ज्ञात कीजिए। तो देखते हैं भाई आप लोगों में से कौन बताएगा कि आपका सही जवाब क्या होगा। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंटरेस्टिंग। चलिए दोस्तों सभी लोग मुझे बताइए कि आपका सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों मैंने मान लिया कि माना वो संख्या मेरी बहत्तर है, ठीक है ना, या फिर दोस्तों मैंने माना कि वो संख्या मेरी दोस्तों बहत्तर है। अगर मैं इसके अंकों को पलट दूं तो ये सत्ताईस हो जाता है। पहले संख्या दोस्तों ये थी, बदलने पर बदलने पर दोस्तों मेरी संख्या सत्ताईस हो गई, समझ रहे हैं आप लोग। तो क्या ये पैंतालीस कम हो रही, बारह में से सात गया पाँच, छः में से दो गया काम, पैंतालीस कम हो रही है। और इसके दोनों अंकों का योग कितना है, सात और दो नौ है। तो मैनू ज्ञात करना है बदली हुई संख्या। तो भाई साहब बदली हुई संख्या मेरी सत्ताईस हो जाएगी, तो बहत्तर की बदली हुई संख्या क्या होगी, तो ये आपकी सत्ताईस होगी। तो पूरी क्लास ने इसका गलत जवाब दिया है। तभी कहते हैं क्वेश्चन की भावनाओं को समझिए। अगर आप क्वेश्चन की भावनाओं को समझ नहीं पाए तो क्वेश्चन आपसे खेल जाएगा। अगर आप समझ गए तो आप क्वेश्चन से खेल जाओगे। तो अगर आपका आंसर सत्ताईस आया, क्योंकि भाई बदली हुई संख्या आपको ज्ञात करनी है, तो बदली हुई संख्या क्या आ जाएगी, बहत्तर से सत्ताईस।
आइए अगला सवाल, कड़ी मेहनत के बिना सफलता हासिल नहीं की जा सकती। इसका मतलब साफ है कि हर कड़ी मेहनत के बिना सफलता हासिल नहीं की जा सकती है या हर सफल व्यक्ति मेहनती होता है। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को बताया गया है कि अगर आप मेहनत नहीं करोगे, अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो सफल नहीं हो सकते। तो कड़ी मेहनत के बिना सफलता हासिल नहीं की जा सकती, तो हर कड़ी मेहनत के बिना सफलता हासिल नहीं की जा सकती, ये बात तो सही नहीं है। लेकिन हाँ, ये मैं बोल सकता हूँ, अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई व्यक्ति अगर सफल हुआ है, इसका मतलब है मेहनत करी होगी। हर सफल व्यक्ति मेहनती जरूर होता है, ये बात कंफर्म है। देखिए आप लोगों में से मेहनत तो सब कर रहे हैं, कोई गधों की तरह मेहनत कर रहा है, कोई घोड़ों की तरह मेहनत कर रहा है, लेकिन जिस दिन आप कामयाब हो जाएंगे, जिस दिन आप कामयाब हो जाएंगे उस दिन आप लोगों से कहा जाएगा हाँ ये व्यक्ति मेहनती है, क्योंकि सफल वही होते हैं जो मेहनती होते हैं, परिश्रमी होते हैं। तो ऐसे में आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? केवल सेकंड। ठीक है, आइए प्यारे साथियों हमारा अगला सवाल देखिए। दोस्तों अब देखिए आप लोग को यहाँ पर क्या बताना है, सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गुर्दे की पथरी का निर्माण करने वाला सर्वाधिक सामान्य यौगिक है? निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गुर्दे की पथरी का निर्माण करने वाला एक सर्वाधिक सामान्य यौगिक है? तो पथरी की जब दोस्तों बात आती है तो हमारा सही जवाब दोस्तों क्या हो जाता है? कैल्शियम ऑक्सलेट। ठीक है ना। तो निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक है जो गुर्दे की पथरी का निर्माण करने वाला एक सर्वाधिक सामान्य यौगिक है? तो अगर आपका आंसर आ रहा है कैल्शियम ऑक्सलेट, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा कैल्शियम ऑक्सलेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक मानव जीव में औसतन कितनी स्वाद कलिकाएं मौजूद होती हैं? प्यारे साथियों अगर हम इस क्वेश्चन की तो बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा इसको बताइए। ए, बी, सी या फिर डी। तो भाई साहब आपका राइट आंसर हो जाएगा 2000 से 8000 तक स्वाद कलिकाएं मौजूद होती हैं आपकी जीभ में। तो ऐसे में दोस्तों आपका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। चलिए अगला सवाल आप लोग के सामने है, सफेद रेगिस्तान भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? White desert is located in which of the following state of India? Gujarat, Tamil Nadu, Kashmir, Sikkim.
तो मेरा सही जवाब हो जाएगा आपका गुजरात। गुजरात के कच्छ से दुनिया का सबसे बड़ा नमक का रेगिस्तान है, जो रण ऑफ कच्छ यानी कि सफ़ेद रेगिस्तान के नाम से प्रसिद्ध है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नवजात शिशु के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? एक नवजात शिशु के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? तो आपका सही जवाब हो जाएगा 350। ओके, तो भाई साहब अगर आपका आंसर आ रहा है 350, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने, आपको निकालना है बहुलक। देखिए बहुलक क्या होता है, जो नंबर रिपीटेड फॉर्म में होता है, जैसे कि 55 55 55 और नहीं है, 52 है कहीं पर, 52 नहीं है, 54 है कहीं पर, 54, 1 2 नहीं है, 54 केवल दो जगह है, 56 देखिए दोस्तों 56 नहीं है, 53 दो जगह है, नहीं है, 51 और 57 हटा दो। तो बहुलक का मतलब होता है जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है सबसे ज़्यादा हो या आवृत्ति ज़्यादा हो, तो वह आपका उस सीरीज का बहुलक कहलाता है। तो इसका बहुलक आ जाएगा 55, क्योंकि 55 मेरा जो है सबसे ज़्यादा बार आया है। तो मेरे प्यारे मित्रों आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ये होगा आपका 55। चलिए आ जाओ, तो जिनका भी आंसर 55 आ रहा है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 3740 को तीन भागों में इस तरीके से डिवाइड करना है कि पहले का आधा मार्ग या आधा भाग होगा, कि पहले का आधा भाग जो है, पहले वाले का आधा भाग, दूसरे का एक तिहाई भाग और तीसरे का छठा भाग आपस में बराबर है। तो ये सब आपको बराबर दिया गया है। तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर क्या आ जाएगा, देखिए 2 3 और 6 का एलसीएम 6 हो जाएगा, तो आप पूरे की 6 से मल्टीप्लाई करा दीजिए, 2 तिया 6, 3 दूनी 6, 6 एकम 6। तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान आ गया है। अब हम लोगों को क्या करना है, ये निकालना है भाई साहब, 3740 को बांटना है। तो अगर हम ए की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, समझ में आ रहा है आप लोग को? देखिए किस तरीके से मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। पहले का आधा, तो पहले का हमने 1/2 कर दिया, दूसरे का तिहाई भाग, तीसरे का एक बटा छठा भाग। समझ पा रहे हैं आप लोग किस तरीके से मैं यहाँ पर करना चाह रहा हूँ? तो ये देखिए हमारा 1/2, एक है ना, 1/3, 1/6। तो अब आप इसको सॉल्व करिए और मुझे बताइए कि भाई यहाँ से आप लोगों का सही जवाब क्या हो सकता है। चलिए बताइए।
Option number A, option number B, C या फिर डी। अच्छा, ये लोग बोल रहे हैं कि ये सारे भाग आपस में बराबर हैं। चलिए, तो ये मैंने मान लिया x, ये मान लिया x, ये मान लिया x। अगर ये सारे भाग आपस में बराबर हों तो बताइए मुझे सैंतीस सौ चालीस को इन तीनों में दोस्तों आपका क्या क्या हिस्सा मिलेगा। देखिए तो दोस्तों मैंने क्या किया, हमारा एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा छः बराबर मैंने मान लिया के मान लिया। तो पहला मेरा दोस्तों हिस्सा आ गया टू के, दूसरा दोस्तों हिस्सा आ गया थ्री के और तीसरा हिस्सा मेरा आ गया दोस्तों सिक्स के। इस तरीके से आपका लगेगा, ध्यान दीजिए ये सवाल आपका इस तरीके से लगेगा। तो ए बराबर मान लिया टू के, थ्री के, सिक्स के, तो टोटल मेरा कितना हो गया छः तीन नौ दो ग्यारह। तो भाई साहब ग्यारह बराबर मुझे दे रखा है सैंतीस सौ चालीस, ग्यारह बराबर दे रखा है मुझे सैंतीस सौ चालीस दिया गया है। तो आइए देखते हैं भाई ये सॉल्व होगा कि नहीं होगा। ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया तैतीस, ग्यारह चौक चौवालीस, जीरो का जीरो। तो एक बराबर मेरा कितना आ गया है तीन सौ चालीस आ गया है। अब मुझे पहला भाग निकालना है यहाँ पर, तो पहला भाग दोस्तों कितना हो जाएगा तीन सौ चालीस का डबल, तो भाई चौंतीस का डबल हो जाएगा छः सौ अस्सी। ये दोस्तों निकालना है ट्रिपल, तो चौंतीस का ट्रिपल दोस्तों कितना हो जाएगा तीन चौक बारह, तीन तिया नौ और एक दस, तो ये हो जाएगा एक हज़ार बीस हो जाएगा। और चौंतीस का देखिए छः गुना कितना हो जाएगा दो हज़ार चालीस आ जाएगा। तो ये है मेरा पहला वाला भाग, ये है मेरा दूसरा भाग और ये है मेरा तीसरा भाग। तो अगर प्यारे मित्रों अगर आपका आंसर सी आ रहा है बिल्कुल राइट है। ओके, तो यहाँ पर मुझे क्या दे रखा था कि ये सारी वैल्यू आपस में बराबर हैं। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके सामने है, प्रतीकों के उपयुक्त सेट का चयन कीजिए। तो अगर आप लोग दोस्तों इस तरीके से फॉर्मेट को अप्लाई करेंगे तो देखते हैं क्या नब्बे आएगा। सत्ताईस मल्टीप्लाई का तीन प्लस का उन्नीस माइनस का दस बराबर नब्बे। तो सबसे पहले हम लोग करते हैं डिवाइड, मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूनी छः सात आठ इक्यासी प्लस उन्नीस माइनस दस बराबर आपको दिया गया है नब्बे। तो ये हो जाएगा अस्सी बीस सौ, सौ में से दस घटे तो नब्बे आ जाएगा। तो नब्बे बराबर नब्बे आ गया, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड है। तो अगर किसी का भी अगर आंसर डी आया है तो बिल्कुल परफेक्ट है, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ड प्रोसेसर का एग्जाम्पल नहीं है?
देखिए दोस्तों आपका IBM Lotus, Symphony, Word, Google Docs, ये सारे तो आपके वर्ड प्रोसेसर के ही एग्जाम्पल हैं, लेकिन एक्सेल आपका नहीं होगा। तो भाई साहब एक्सेल ये आपका स्प्रेडशीट प्रोग्राम है, इसमें स्प्रेडशीट प्रोग्राम या बोल सकता हूँ मैं इसको इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट प्रोग्राम बोल सकता हूँ, ठीक है। तो एक्सेल मेरा नहीं होगा। तो अगर आपका आंसर आ रहा है एक्सेल, बिल्कुल राइट है। आइए देखिए प्लीज़ नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों क्या आप जानते हैं किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी की यात्रा की याद में सन 1911 में भारत का कौन सा लोकप्रिय पर्यटन स्थान बनाया गया? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ये है गेटवे ऑफ इंडिया। तो भारत का एक ऐतिहासिक स्मारक जो मुंबई में होटल ताजमहल के ठीक सामने स्थित है और यह एक बड़ा सा द्वार है जिसकी ऊंचाई करीब 26 मीटर यानी कि 85 फीट है। अरब सागर के समुद्री मार्ग से आने, ठीक ना, आने वाले जहाज़ों आदि के लिए यह भारत का द्वार कहलाता है। तो जिसका भी आंसर आ रहा है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, बहुत बढ़िया। इसके बाद बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है। भाई साहब इसको सॉल्व कीजिए। तो पहले आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 20 पंजे 100 आएगा, 50 प्लस का 20 पंजे 100, एक के पॉइंट लाइन 10 बचेगा, डिवाइड बाई 0.7, तो 50 और एक 60 बटे आपका कितना आ जाएगा, 0.7 आ जाएगा। समझ में आ रहा है? तो मैंने पॉइंट हटाया, आगे जीरो बढ़ाया, इसको काटा, सिक्स एट जा फोर्टी एट, तो दोस्तों यहाँ पर मेरा कितना आएगा, 600 आ जाएगा। तो भाई सात अट्ठे छप्पन, चार बचा, सात पंजे पैंतीस, फिर पाँच बचा पचास, सात सत्ते उनचास, एक बचा जीरो, सात एकम सात। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 85.71। तो भाई साहब जिनका भी आंसर आ रहा है 85.7 बना रहा साथियों, तो बिल्कुल राइट है, सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। मेंटर का कोड आपके सामने है, प्रोफेसर का कोड क्या होगा, mentor, M E N T O R. तो भाई मेंटर को लिखते हैं हम लोग यहाँ से N B M G L I, M का उल्टा एन, मेरा मन, ई बी मन, जी टी रोड, हस लो, आर का उल्टा आई। सेम ज्ञात करना है professor, P R O F E double S O R. तो भाई देखिए दोस्तों ये हो गया के पी हो गया, या फिर पी के लिख सकते हो आप लोग। आर का उल्टा आई, हस लो, ओ का उल्टा एल, उफ, तो ये यू हो गया, ई का उल्टा आपका वी होता है, हस लो तो एस का उल्टा एच हो जाएगा, लो हो गया, आर का उल्टा आई। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो हमारा सही जवाब हो जाएगा K I L U V H H L I.
ओके, तो समझ में आ गया आप लोग को। तो के I L के I L समझ में आ रहा है आपको, U V U V H H L I. तो जिसका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बिल्कुल राइट है, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए साथियों, मुगल साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मुगल साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? यस, वेरी गुड। तो अगर हम इस सवाल की बात करेंगे तो हमारा सही जवाब हो जाएगा बाबर। तो जिसका भी आंसर बाबर आ रहा है बिल्कुल परफेक्ट है, सही जवाब हो जाएगा बाबर। चलिए अगला सवाल आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। प्यारे मित्रों, सैनिक का दे रखा है सेना, तो गायक का क्या होगा इसको बताइए। तो प्यारे साथियों, भाई यहाँ पर आपको दिया गया है जैसे कि आ, सेना में होते हैं सैनिक, सेना में होते हैं सैनिक, वैसे ही बैंड में होते हैं गायक, वैसे बैंड में होते हैं सिंगर। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर। चलिए अगला सवाल आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। दोस्तों, हेलियोसेंट्रिज्म को सपोर्ट करने के कारण, हेलियोसेंट्रिज्म को सपोर्ट करने के कारण किस खगोल शास्त्री को उनके घर में नजरबंद किया गया था? तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा बताइए। भाई आप लोग को मालूम होगा कि गैलीलियो गैली थे ना ये, तो इनको इनके घर में ही नजरबंद करके रखा गया था, किसके लिए? हेलियोसेंट्रिज्म को सपोर्ट करने के लिए। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला सवाल देखिए, 1981 में इसरो के द्वारा प्रक्षेपित भारत के पहले जियो स्टेशनरी उपग्रह का नाम क्या है? 1981 में इसरो के द्वारा प्रक्षेपित भारत के पहले जियो स्टेशनरी उपग्रह का नाम क्या है? तो अगर हम इस सवाल की बात करेंगे तो हमारा सही जवाब क्या होगा? हाँ बताइए। एप्पल। तो जिसका भी आंसर एप्पल आ रहा है बिल्कुल परफेक्ट है, हमारा सही जवाब हो जाएगा एप्पल। भारतीय संविधान के मुताबिक 21 के ए में, आर्टिकल 21 के ए में निम्नलिखित में से किस अधिनियम का उल्लेख किया गया है? तो अगर हम इस सवाल की बात करें तो हमारा सही जवाब हो जाएगा आर्टिकल 21 के ए में आपका देखिए 21 में है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता और 21 के ए में है सिक्स टू फोर्टीन ईयर जो आप लोग के बच्चे हैं तो इनके लिए है दोस्तों शिक्षा का अधिकार। छः साल से लेकर चौदह साल तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार अनिवार्य बनाया गया है 21 के ए में, ठीक है। तो अगर आपका आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, बहुत बढ़िया। चलिए अगला सवाल देखिए भाई, किस भारतीय ने 2014 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार जीता था? शांति के लिए जीता था नोबेल पुरस्कार किसने? कैलाश सत्यार्थी। कैलाश सत्यार्थी होगा मेरा सही जवाब। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ध्वनि तरंगे कैसी तरंगे होती हैं? देखिए ध्वनि एक यांत्रिक तरंग होती है, ध्वनि तरंगे आप लोग की अनुदैर्ध्य होती हैं, प्रकाश, ठीक है ना, इस तरीके से भी रह सकती है। ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है, ना कि विद्युत चुंबकीय तरंग। तो ये कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंग नहीं होती है, ये एक यांत्रिक तरंग होती है। ओके, तो जिसका भी आंसर आए सी, सी वाला आपका नहीं होगा, तो ये वाला कथन आप लोग को रॉन्ग दिया गया है, असत्य दिया गया है। आइए अब कुछ फल सब्जियां हैं, ये मेरा आई है, सभी सब्जियां पौधे हैं, ये ए है, तो आई प्लस ए बराबर होता है आई। सब्जी सब्जी कट गई, कुछ फल पौधे हैं, तो कुछ फल पौधे हैं, ये मेरा बन गया। अब फल सब्जियां बनेंगी कि नहीं बनेंगी दोस्तों? हाँ बन सकती हैं। देखिए क्यों, अगर कुछ फल सब्जियां हैं तो कुल सब्जियां फल होंगी, कुछ सब्जियां फूल ये होंगी, तो फल सब्जी सब्जी फल बन सकता है ये भी। तो मेरा राइट आंसर क्या हो जाएगा? दोनों। भाई जिसका भी आंसर आ रहा पहला और दूसरा दोनों बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा दोनों। एक लाइट बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? मैंने उसको कई बार आप लोग को पढ़ाया है कि जो आप लोग का बल्ब होता है इस तरीके से, ठीक है ना, तो दोस्तों ये जो आप लोग का बल्ब होता है यहाँ पर, तो इसका दोस्तों जो फिलामेंट आप लोग का दोस्तों होता है ये, ये दोस्तों किसका बना होता है? टंगस्टन का। तो फिलामेंट जो आप लोग का बना होता है टंगस्टन का बना होता है, तो जिसका भी आंसर टंगस्टन आ रहा है बिल्कुल सही है। तो अगर हम इस क्वेश्चन की दोस्तों बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा प्यारे साथियों, एक नंबर दे रखा है आर जीरो वन नाइन, एक आपको नंबर दिया गया है आर जीरो वन नाइन और कह रहा है कि ये नंबर मेरा 11 से विभाज्य है। क्या बोला? ये बोला भाई ये मेरा नंबर 11 से विभाज्य है। तो कोई भी संख्या 11 से तभी कटेगी जब वो स्टेप बाय स्टेप उसका डिफरेंस या तो 0 आएगा या फिर 11 आएगा। जैसे कि स्टेप बाय स्टेप का मतलब ये होता है आर और 1 का जो योग होगा, 0 और 9 का जो योग होगा, इनका डिफरेंस या तो 0 आ जाए या फिर 1 आ जाए। तो आर प्लस एक, ठीक है ना, इनका डिफरेंस 9 प्लस 0, या तो इनका डिफरेंस 0 आ जाए या तो 11 आ जाए। तो भाई ये मैंने लिखा है यहाँ पर आर प्लस एक, माइनस का नौ, यहाँ पर दोस्तों कितना पुट कर दें कि या तो वैल्यू जीरो आ देखिए ग्यारह बनेगा नहीं, जीरो बनाने के लिए हम आर बराबर आठ पुट कर सकते हैं। तो आठ और एक नौ, नौ में से नौ घटाएंगे तो जीरो आ जाएगा। तो अगर ये ग्यारह से विभाजित है तो आर की जगह पे मेरा आठ आ सकता है। तो अगर यहाँ पर आठ लिखोगे तो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, तो सही जवाब हो जाएगा मेरा आठ। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है। पंद्रह मीटर और बीस मीटर के दो खंभे जमीन पर सीधे खड़े हैं। अच्छा, एक खंभा है आप लोग का दोस्तों पंद्रह मीटर का और दूसरा जो खंभा आप लोग को दोस्तों दिया गया है ये खंभा है आप लोग का बीस मीटर का। दो खंभे हैं पंद्रह मीटर का और ये वाला दोस्तों जो खंभा दे रखा है ये खंभा है बीस मीटर का, और इनके बीच की दूरी आप लोग को दे रखी है, खंभों के बीच की दूरी है बारह मीटर। ये पंद्रह लिख लेंगे दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक, और अगर ये बारह है तो ये बारह मीटर लिख लेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक। चलिए, तो आपको दोस्तों ज्ञात करना है उनके सबसे ऊपरी छोरों के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी। तो आपको ये दूरी यहाँ पर ज्ञात करनी है, ऊपरी छोरों के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी ये आप लोग निकालिए। तो दोस्तों ये आप लोग का बारह दे रखा है, ये बारह हो गया। अगर ये टोटल बीस है, ये पंद्रह हो चुका है, पाँच बचा ही है, ट्रिपलेट। मैंने ट्रिपलेट आप लोग को दोस्तों पढ़ाई है पाँच बारह तेरह। तो अगर दोस्तों ये देखिए बारह है, ये आपका पाँच बचा है, तो इसका मतलब ऊपर के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, तो उनके ऊपरी छोरों के बीच की दूरी आ जाएगी तेरह मीटर। तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा, थर्टीन। ठीक है, तो अगर आपका आंसर तेरह आ रहा है बिल्कुल राइट है। अब लेकर चलते हैं आपको आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। 2008 में आपका ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के लिए वर्ल्ड्स नेक्स्ट स्टेडियम किसने बनवाया था, ये आप लोग को बताना है। तो आइए और आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों इस सवाल का मेरा सही जवाब होगा चाइना। 2008 में आपका ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के लिए वर्ल्ड्स नेक्स्ट स्टेडियम चाइना ने बनवाया था, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चाइना। अगला सवाल है आपके सामने, वह एकमात्र अधातु कौन सी है जो कमरे के तापमान पर द्रव में बदल जाती है? वह एकमात्र अधातु कौन सी है जो कमरे के तापमान पर द्रव में बदल जाती है? इसको बोलते हैं पारा। ओके, तो अधातु ब्रोमीन जो कमरे के तापमान पर द्रव में परिवर्तित हो जाती है, जैसे कि अगर मैं ब्रोमीन की बात करूं, इसके लिए कमरे का अनुकूलतम तापमान 27 डिग्री होना चाहिए। और पारा एकमात्र ऐसी धातु है दोस्तों जो आपकी तरल अवस्था में पाई जाती है। ठीक है, तो इसने पूछा है अधातु तो दोस्तों ता जो आप लोग का पारा है ये आपका धातु में आ जाएगा और ब्रोमीन दोस्तों जो है आपका अधातु में आ जाएगा। तो मुझसे अधातु पूछा गया है तो ब्रोमीन हो जाएगा, धातु पूछा जाता तो पारा हो जाता, ठीक है। तो जिसका भी आंसर ब्रोमीन आया है बी वाला, बी वाला that's our correct answer, option number B. अगला सवाल आपके सामने है, इसको बताइए। सभी लोग बिल्कुल ध्यान से पढ़ते रहिए। निम्नलिखित जीवों में से कौन सा जीव मुकुलन यानी कि बडिंग द्वारा प्रजनन नहीं करता? दोस्तों कौन सा जीव है आपका जो बडिंग के द्वारा प्रजनन नहीं करता है? एनालिडा का अर्थ है सूक्ष्म वलों को धारण करने वाला जंतु। तो जो संघ एनालिडा है ना, ये बडिंग द्वारा आपका प्रजनन नहीं करता है। तो ऐसे में आपका सही जवाब हो जाएगा बडिंग। क्या नाम है? Option number D. अगला सवाल आपके सामने है, इसको बताइए। प्यारे साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। किस नेता ने किस नेता ने आर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को रूस के आधिकारिक धर्म के रूप में अपनाया? ए, बी, सी या फिर डी। तो Vladimir the Great, Vladimir the Great ने आर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को रूस के आधिकारिक धर्म के रूप में अपनाया है। तो जिसका भी आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका। तो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यदि एक समभुज त्रिभुज की भुजा की लंबाई है 6 सेंटीमीटर तो उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? देखिए समभुज में दोस्तों क्या होता है, सारी भुजाएं बराबर होती हैं और समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, root three upon four A square. तो root three upon four, A का मान है छः इंटू छः, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो एकम दो, दो तिया छः, तीन तिया नौ रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, नौ रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर होगा इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर, because हमारा जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है इसका एरिया होता है root three upon four A square. अगला सवाल है हमारे सामने सी ट्वेल्व एच बाईस ओ इलेवन, तो भाई इसको किस रूप में जाना जाता है? तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, चीनी। तो ये है चीनी का रासायनिक सूत्र, ठीक है। तो चीनी का रासायनिक सूत्र आपका क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा शुगर यानी कि चीनी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, शतरंज की कौन सी गोटी सीधे चलती है किंतु तिरछी मार करती है? देखिए दोस्तों आप लोगों में से कुछ लोग होंगे जिनको शतरंज गेम खेलना आता होगा। शतरंज में आप लोग के चौंसठ खाने होते हैं, लेकिन मैं इस तरीके से कुछ बना रहा हूँ। तो शतरंज में आप लोग के टोटल जो है चौंसठ खाने होते हैं। आप लोग दोस्तों मुझे यहाँ पर यह बताइए दोस्तों कौन सी वाली जो है गोटी है जो सीधे चलती है लेकिन आपका तिरछा मार करती है? तो ऐसे में दोस्तों आप लोग का सही जवाब क्या हो जाएगा बताइए। तो प्यारे मित्रों मेरा सही जवाब क्या हो जाएगा?
प्यादा। तो जिसका भी आंसर प्यादा आ रहा है, प्यादा बिल्कुल परफेक्ट होगा, सही जवाब हो जाएगा प्यादा। जब कंप्यूटर का स्विच ऑन किया जाता है, जब कंप्यूटर का स्विच ऑन किया जाता है तथा ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से मेन मेमोरी में लोड होता है, that's was process is called. तो ये प्रोसेस मेरी कहलाती है बूटिंग प्रोसेस। जैसे ही सिस्टम को आपने ओपन किया, हार्ड डिस्क से जो है आप लोग का मेन मेमोरी में जो है आप लोग का ऑपरेटिंग सिस्टम लोड होना शुरू हो जाता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं बूटिंग प्रोसेस। क्या बोलते हैं? तो बूटिंग प्रोसेस होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। अगला सवाल है आपके सामने, डॉग का दे रखा है कैनल, तो बी का क्या होगा? जैसे दोस्तों कुत्ते के रहने के स्थान को कैनल बोलते हैं, कैनल का मतलब होता है डॉग हाउस, ऐसे बी का जो होता है आपका हाउस होता है उसको हाइव बोलते हैं। तो भाई मधुमक्खियों के रहने के स्थान को बोलते हैं हाइव, छत्ता, मधुमक्खियों का छत्ता। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? हाइव होगा इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर। 20 मिलियन डॉलर खर्च करके ऑर्बिट में 8 दिन गुजारने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री निम्नलिखित में से कौन थे? दोस्तों क्या आप दोस्तों जानते हैं कि 20 मिलियन डॉलर खर्च करके ऑर्बिट में 8 दिन गुजारने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री निम्नलिखित में से कौन थे? तो हमारा सही जवाब हो जाएगा डेनिस टीटो। तो जिसका भी आंसर डेनिस टीटो आ रहा है बिल्कुल राइट है। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? डेनिस टीटो। चलिए अगला सवाल आप लोग के सामने आपको दिया गया, इसको बताइए, ठीक है। तो भाई साहब ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्ला ये जो क्वेश्चन है हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? एक से एक बढ़कर हमारे साथ में सिरफिरे जुड़ते हैं एकदम बिल्कुल, वो कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं। कोई तोड़ने वाला है तो कोई फोड़ने वाला है तो कोई कूटने वाला है। <laughs> अच्छा ये बताओ कितने लोग पढ़ने वाले हैं हमारे में से? जितने लोग पढ़ने वाले हैं वो लोग जुड़े रहे हमारे साथ, बाकी लोगों को बहुत बिजी होंगे, आप लोग को बहुत सारे काम धंधे होंगे, तो पहले आप काम धंधा निपटा लीजिए फिर आराम से पढ़ लीजिएगा आगे, ठीक है। देखिए एक मेज को 10% के लाभ पर बेचा गया, अगर इसका क्रय मूल्य 5% कम कर दिया जाता तो वह 7 रुपये ज़्यादा निकलता, तो 20% का लाभ होता, तो लाभ होता 20% का। तो भाई मैं पहले क्या करूँगा, सबसे पहला है कि 5 और 20 में लगाइए सक्सेसिव, तो 5 में दोस्तों पहले लगाइए सक्सेसिव, तो माइनस पाँच प्लस का 20 प्लस माइनस माइनस बीस इंटू पाँच बटे सौ, तो 20 में से 5 जाएगा तो 15 बचेगा प्लस का, 20 पंजे सौ ये 1 बचेगा, तो ये मेरा 14% आ गया।
ये चौदह परसेंट आ गया, ऊपर आपको दे रखा है दस प्रतिशत का लाभ दे रखा है, ये दस प्रतिशत का लाभ है, ये चौदह प्रतिशत का लाभ आया। तो यानी कि दस से जो लाभ चौदह हो रहा है तो कितने परसेंटेज का चेंजेस आ रहा है, तो चार परसेंट का परिवर्तन आने से सात रुपया ज़्यादा निकल रहा है। चार परसेंट का परिवर्तन आने से सात रुपये ज़्यादा हो रहा है, तो चार बराबर सात, तो सौ बराबर कितना हो जाएगा आपका, तो सौ बराबर आपका हो जाएगा पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर रुपये। तो भाई साहब अगर आपका आंसर आ रहा है एक सौ पचहत्तर, बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत बढ़िया। तो अगर आपका आंसर आ रहा है एक सौ पचहत्तर, बिल्कुल सही बता रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का सेशन आप लोग को बहुत पसंद आया होगा। तो अगर ये क्लास आपको पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्लास को मिलकर शेयर कीजिएगा और मिलकर आप लोग अपनी क्लास को सपोर्ट कीजिएगा। तो फिर होगी मुलाकात आप लोगों से आपकी अगली क्लास में। बने रहिए और देखते रहिए आप लोग आपके अपने channel BSA Tricky Classes को। तब तक के लिए नमस्कार, जय बीएसए, जय बीएसए क्लास, और आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।